Hello everyone, welcome to exam forum. Exam forum के आज इस वीडियो में हम सभी महत्वपूर्ण पुरस्कार यानी कि अवार्ड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में मैंने पिछले एक साल यानी कि जनवरी से लेकर दिसंबर तक की जितने भी महत्वपूर्ण पुरस्कार किसी भी क्षेत्र में दिए गए हैं उन सभी को आज के इस वीडियो में कवर किया है। इस वीडियो की जो PDF फाइल है आप हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या आप डायरेक्ट Telegram पर जाकर exam forum PDF के नाम से सर्च कर सकते हैं, जहां पर आपको इस वीडियो की PDF फाइल मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं अब आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य को राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2021 में जल संरक्षण प्रयासों में सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में चुना गया है? तो इसका राइट आंसर है उत्तर प्रदेश राज्य को। यहाँ पर बात की गई है जल की, तो जल से संबंधित तीन चार क्वेश्चन याद रखना है। जैसे गोवा अपने ग्रामीण क्षेत्रों में 100% घरों के माध्यम से जल कनेक्शन मुहैया कराने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। देश के सभी घरों में पाइपलाइन के माध्यम से साफ पानी मुहैया कराने का भारत सरकार का लक्ष्य है वर्ष 2024 तक, जिसके लिए भारत सरकार ने जल जीवन मिशन योजना लॉन्च किया है। 24 घंटे सीधे जल के माध्यम नल के माध्यम से उच्च गुणवत्ता वाला पेयजल उपलब्ध कराने वाला भारत का पहला शहर बन गया है उड़ीसा का पुरी शहर। भारत का पहला शहर जिसे वाटर प्लस सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया है या वाटर प्लस सर्टिफिकेट दिया गया है, ये है मध्य प्रदेश का इंदौर शहर। ये वही शहर है जो कि स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के अनुसार भारत का सबसे क्लीन शहर है, साफ शहर है। वर्तमान में भारत के जल शक्ति मंत्री हैं गजेंद्र सिंह शेखावत। अगला क्वेश्चन है, अंक विज्ञान में पहली बार Guinness book of world record और 2022 का पहला विश्व रिकॉर्ड हासिल करने वाले पहले व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो अंक विज्ञान जिसे हम इंग्लिश में न्यूमरोलॉजी के नाम से जानते हैं, तो न्यूमरोलॉजी में पूरी दुनिया में पहली बार Guinness book of world record पाने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं भारत के जेसी चौधरी। ये जेसी चौधरी वही व्यक्ति हैं जो कि आकाश इंस्टीट्यूट, जो कि आईआईटी जेई तथा पीएमटी की कोचिंग है, इसके संस्थापक भी हैं, फाउंडर हैं आकाश इंस्टीट्यूट कोचिंग के जेसी चौधरी। इन्हीं को पूरी दुनिया में पहली बार अंक विज्ञान न्यूमरोलॉजी में Guinness book of world record से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसे मरणोपरांत मुंबई प्रेस क्लब द्वारा 2021 के लिए जर्नलिस्ट ऑफ the year के रूप में सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर है दानिश सिद्दीकी को। दानिश सिद्दीकी जो कि दिल्ली से एक पत्रकार थे, इनको अफगानिस्तान देश में जो तालिबान थे वहाँ के, उन्होंने मार दिया था। अगला क्वेश्चन है, गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर है the power of the dog film को। अब आपको गोल्डन ग्लोब अवार्ड से चार पांच क्वेश्चन याद रखना है। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जाता है कि गोल्डन ग्लोब अवार्ड किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड जो कि अमेरिका में फिल्म के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दिए जाते हैं।
2022 के जो गोल्डन ग्लोब हैं इनका सेवेंटी नाइन्थ एडिशन था। अब यहाँ से आपको चार क्वेश्चन याद रखने हैं। कौन कौन से? गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 जो कि फिल्म के क्षेत्र में दिए जाते हैं। इस साल बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया है the power of the dog film को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी कि बेस्ट एक्टर का पुरस्कार दिया गया बिल स्मिथ को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री यानी कि बेस्ट एक्ट्रेस का पुरस्कार दिया गया निकोल किडमैन को। बेस्ट डायरेक्टर का पुरस्कार दिया गया जेन कैंपियन को। तो ये चार पुरस्कार आपको गोल्डन ग्लोब अवार्ड से याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, आईसीएमआर द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर डॉक्टर सुभाष मुखर्जी डॉक्टर सुभाष मुखर्जी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर है सतीश अडिंगा को। आईसीएमआर जो कि भारत की एक नोडल हेल्थ एजेंसी है, इसका फुल फॉर्म है Indian council of medical research, जिसका मुख्यालय है नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, पेटा इंडिया द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर के रूप के रूप में किसे नामित किया गया? तो इसका राइट आंसर है एक्ट्रेस आलिया भट्ट को। पेटा जिसका फुल फॉर्म है people for the ethical treatment of animal, जो कि पशुओं की एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एनजीओ है। अगला क्वेश्चन है, नेतृत्व प्रतिबद्धता के लिए 2021 का संयुक्त राष्ट्र महिला पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई? तो इसका राइट आंसर है दिव्या हेगड़े। दिव्या हेगड़े जो कि कर्नाटक राज्य से एक जलवायु कार्यकर्ता हैं। अगला क्वेश्चन है, BBC sports personality of the year 2021 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर है एम्मा रादुकानु को। एम्मा रादुकानु जो कि इंग्लैंड की एक टेनिस खिलाड़ी हैं। एम्मा रादुकानु वही टेनिस खिलाड़ी हैं जिन्होंने 2021 का US open tennis grand slam में महिला एकल का खिताब जीता था। अगला क्वेश्चन है, टाइम पत्रिका के द्वारा 2021 की एथलीट ऑफ द ईयर के रूप में किसे नॉमिनेट किया गया? तो इसका राइट आंसर है सिमोन बाइल्स को। सिमोन बाइल्स जो कि अमेरिका देश की एक जिम्नास्ट प्लेयर हैं। लेकिन यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए 2021 के लिए टाइम मैगजीन के द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर किसे नॉमिनेट किया गया, तो पर्सन ऑफ द ईयर के रूप में नॉमिनेट किया गया है एलन मस्क को। एलन मस्क जो कि स्पेस एक्स तथा टेस्ला कंपनी के फाउंडर और सीईओ हैं। अगला क्वेश्चन है, सेवनटीन्थ मिस यूनिवर्स 2021 का ताज किसे पहनाया गया? तो 2021 की मिस यूनिवर्स बनी है भारत की हरनाज संधू। हरनाज संधू जो कि चंडीगढ़ से भारत की एक मॉडल हैं। इससे पहले केवल दो महिलाएं भारत से मिस यूनिवर्स का खिताब जीती थी। इनका नाम है सुष्मिता सेन, जिन्होंने 1994 में, लारा दत्ता 2000 में। अब तीसरी महिला बन गई हैं भारत की हरनाज संधू, जो कि 2021 का मिस यूनिवर्स का खिताब जीत लिया है। जो 2021 का मिस यूनिवर्स का एडिशन था, इसका आयोजन किया गया था इजराइल के इलियट शहर में, जिसमें भारत की हरनाज संधू को इस खिताब को पहनाया गया, जो कि चंडीगढ़ की एक मॉडल हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। मिस यूनिवर्स 2021 की विजेता बनी है भारत के चंडीगढ़ की हरनाज संधू। अगला क्वेश्चन है, रामानुजम पुरस्कार 2021 पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई? तो इसका राइट आंसर है नीता गुप्ता। रामानुजम पुरस्कार जो कि गणित के क्षेत्र में प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा यानी कि department of science and technology Bharat सरकार के द्वारा दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड एथलेटिक्स के द्वारा women of the year award से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर है अंजू बॉबी जॉर्ज को। अंजू बॉबी जॉर्ज जो कि भारत की एक पूर्व खिलाड़ी हैं, इन्हीं को वर्ल्ड एथलेटिक्स फेडरेशन के द्वारा वीमेन ऑफ the year 2021 के रूप में सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, Tata literature live life time achievement पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो टाटा लिटरेचर लाइव जो अचीवमेंट पुरस्कार है ये दिया गया है अनीता देसाई को। अनीता देसाई जो कि भारत की एक बहुत ही जानी मानी लेखिका हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2021 में Indian film personality of the year पुरस्कार के रूप में किसे नवाजा गया है? तो जो इंडियन अंतरा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है, इसका हर साल आयोजन गोवा में किया जाता है। इस साल भी इसका आयोजन गोवा में किया गया। इसमें Indian film personality of the year के रूप में दो लोगों को सम्मानित किया गया है, प्रसून जोशी तथा हेमा मालिनी को। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारा अनुरोध है कि यदि आप अभी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इसको लाइक तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर किया करें। अगला क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित तेनजिंग नॉर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर है प्रियंका मोहिते को। जो Tenzing Norgay national adventure award है ये भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है और इस साल ये प्रियंका मोहिते को दिया गया है, जो कि महाराष्ट्र राज्य की 28 वर्षीय एक पर्वतारोही हैं। अगला क्वेश्चन है, साहित्य अकेदमी पुरस्कार 2021 में हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकेदमी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो हिंदी भाषा में जो साहित्य अकेदमी पुरस्कार दिया गया ये दिया गया है दया प्रकाश सिन्हा को। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि अंग्रेजी भाषा में साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है, तो अंग्रेजी भाषा में नमिता गोखले को, जबकि हिंदी भाषा में दया प्रकाश सिन्हा को। अब हम जान लेते हैं कि साहित्य अकेडमी पुरस्कार क्या है। तो साहित्य अकेडमी पुरस्कार जो कि भारत में साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला एक सम्मान है। यहाँ से दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि साहित्य अकेडमी पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिया जाता है। तो जो साहित्य अकेडमी पुरस्कार है ये भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भारतीय भाषाओं तथा राजस्थानी और अंग्रेजी टोटल 24 भाषाओं में दिया जाता है। इसकी पहली बार शुरुआत 1955 में हुई थी। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो इन सभी क्वेश्चंस को आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, global environmental and climate action citizen award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह पुरस्कार दिया गया है बिरल सुधीर भाई देसाई को। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक न्याय 2021 के लिए मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किसे सम्मानित किया गया है? तो मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को। अगला क्वेश्चन है, Times Higher Education Asia Awards 2021 में digital innovation of the year award किसे, किसने जीता है? तो digital innovation of the year जो अवार्ड है ये दिया गया है ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी को, जो कि हरियाणा में स्थित एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। ये पुरस्कार टाइम्स हायर एजुकेशन जो पत्रिका है उसके द्वारा दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह पुरस्कार दिया गया है स्टी-, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जिसे हम सेल के नाम से जानते हैं। सेल जो कि भारत की एक महारत्न कंपनी है, वर्तमान में सेल की एमडी तथा सीएमडी हैं सोमा मोंडल। अगला क्वेश्चन है, भूटान देश अपने देश ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसका नाम है नगधक पेलगी कोरलो से किसे सम्मानित किए जाने की घोषणा की है? तो भूटान देश का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिसका नाम है नगधक पेलगी खोरोलो, यह पुरस्कार दिया जाएगा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। अभी तक भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को आठ देशों का जो सर्वोच्च सम्मान है ये मिल चुका है। ये आठ देश कौन-कौन से हैं? सऊदी अरेबिया, अफगानिस्तान, फिलिस्तीन, यूनाइटेड अरब अमीरात, रूस, मालदीव, बहरीन, यूएस। अब आठवां देश बन गया है भूटान, जो कि अपना सर्वोच्च सम्मान भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देगा। भूटान की राजधानी है थिम्पू, भूटान की राजभाषा है जोडगा, भूटान के वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं लोटे सेरिंग और भूटान की मुद्रा है नगट्रम। ये क्वेश्चन चारों आपके एग्जाम में करीब करीब आठ से दस बार ssc, सीजीएल या फिर रेलवे में पूछे जा चुके हैं। ये सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, आपको इन सभी क्वेश्चन को भूटान से याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, doctor Ida S Scudder humanitarian oration award से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह पुरस्कार दिया गया है अजीम प्रेमजी को, और ये पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। अजीम प्रेमजी कौन है? अजीम प्रेमजी वही व्यक्ति हैं जो कि विप्रो कंपनी के संस्थापक हैं तथा मालिक हैं। विप्रो कंपनी जिसका मुख्यालय है बेंगलोर में। अगला क्वेश्चन है, फिफ्टी सेवन्थ ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है दामोदर माउजो को। दामोदर माउजो जो कि कोंकणी भाषा के एक महान उपन्यासकार हैं। अब हम जान लेते हैं कि ज्ञानपीठ पुरस्कार क्या है और ये किसे किसे दिया गया है। तो 2021 में 2021 का, साथ ही साथ 2020 का दो वर्षों का दिया गया है, क्योंकि 2020 में कोरोना के कारण यह पुरस्कार नहीं दिया गया था। तो यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 किसे दिया गया, तो उत्तर होगा दामोदर माउजो को, जो कि कोंकणी भाषा से हैं। तथा 2020 के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है नीलमणि फुकन जूनियर को, ये असमिया भाषा के एक लेखक हैं। अब हम जान लेते हैं कि ज्ञानपीठ पुरस्कार क्या है। ज्ञानपीठ पुरस्कार जो कि भारत सरकार के द्वारा भारत में साहित्य के क्षेत्र में दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। इसकी स्थापना 1961 में होती है। ये जो पुरस्कार है सभी भारतीय भाषाओं तथा अंग्रेजी भाषाओं में दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, 2017 से लेकर 2019 के लिए किसने सातवां डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार जीता है? तो जो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार है ये दो वर्ष के अंतराल पर दिया जाता है। तो ये इस साल दिया गया है पी प्रवीण राव को। जो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन है ये उस व्यक्ति को दिया जाता है जो कृषि या एग्रीकल्चर के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करता है। यह एक द्विवर्षीय यानी कि प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर दिया जाने वाला पुरस्कार है। यह पुरस्कार आईसीएआर भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि Indian Council of Agriculture and Research द्वारा दिया जाता है। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन वही व्यक्ति हैं जिन्हें भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन। अगला क्वेश्चन है, 2021 इंटरनेशनल एमी अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला है? तो एमी अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है तेहरान इजराइल। जो तेहरान इजराइल नाम की एक नाटक श्रृंखला है, इसको एमी इंटरनेशनल अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। अब हम जान लेते हैं कि इंटरनेशनल एमी अवार्ड्स क्या हैं। तो इंटरनेशनल एमी अवार्ड्स अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में दिए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय स्तर के एक महत्वपूर्ण फिल्म क्षेत्र के पुरस्कार हैं। तो कई बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि एमी अवार्ड्स का संबंध किस क्षेत्र से है, तो उत्तर होगा फिल्म क्षेत्र से। अब यहाँ से आपको तीन क्वेश्चन याद रखने हैं, कौन-कौन से। एमी अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है डेविड टेनेंट को, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया है हेले स्क्वायर को, जबकि सर्वश्रेष्ठ नाटक श्रृंखला का पुरस्कार दिया गया है तेहरान नाम की एक नाटक श्रृंखला को। 2021 में इंटरनेशनल जो एमी अवार्ड्स हैं इनमें तीन भारतीय नॉमिनेट किए गए थे, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, सुष्मिता सेन तथा वीर दास, लेकिन इनमें से किसी ने कोई भी अवार्ड नहीं हासिल कर पाए। तो ये तीन भारतीय हैं जो कि इस साल इस पुरस्कारों में शिरकत किए, लेकिन किसी भी श्रेणी में इन लोगों ने कोई भी जीत दर्ज नहीं हासिल कर पाई। अब यहाँ से एक दूसरा क्वेश्चन याद रखना है, एमी Awards पाने वाला एकमात्र भारतीय शो है दिल्ली क्राइम, जिसे 2020 में सर्वश्रेष्ठ ड्रामा का पुरस्कार दिया गया था। अभी मैंने कुछ दे, कुछ देर पहले आपको बताया था golden globe award. Golden globe award भी फिल्म के क्षेत्र में दिए जाते हैं, जहां से आपको चार क्वेश्चन याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह पुरस्कार दिया गया है एक एनजीओ को जिसका नाम है प्रथम एनजीओ। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2021 में लगातार पांचवें वर्ष भारत का सबसे स्वच्छ शहर यानी कि क्लीन शहर किसे घोषित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है इंदौर शहर को, जो कि मध्य प्रदेश का एक शहर है। जो स्वच्छ सर्वेक्षण है ये हर साल आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। यहाँ से दो क्वेश्चन और आपको याद रखना है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे स्वच्छ गंगा शहर कौन है, वह है शहर जो कि गंगा नदी के किनारे स्थित हैं, उनमें से सबसे साफ शहर कौन है, तो सबसे स्वच्छ गंगा शहर है वाराणसी, और भारत का सबसे स्वच्छ जिला है गुजरात का सूरत, और भारत का सबसे साफ शहर है इंदौर, मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, साहित्य के लिए 2021 का जेसीबी पुरस्कार किसने जीता है? तो जेसीबी पुरस्कार दिया गया है एम मुकुंदन को। एम मुकुंदन का एक उपन्यास आया है जिसका नाम है दिल्ली आसोली लिखी। दिल्ली आसोली लिखी के लिए 2021 का जेसीबी पुरस्कार जीता है एम मुकुंदन। तो इनका ये पुस्तक का नाम भी याद रखना। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दिल्ली आ सोलह लिखी जो है ये किसकी रचना है, तो उत्तर होगा एम मुकुंदन की। अगला क्वेश्चन है, kids right international children peace prize 2021 किसने जीता है? तो ये पुरस्कार दो भारत के बच्चों को दिया गया, इनका नाम है विहान तथा नव अग्रवाल। यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ए एंड बी। ये जो दोनों बच्चे हैं दिल्ली के दोनों भाई हैं, विहान जिसकी उम्र है सत्रह, नव अग्रवाल जिसकी उम्र है चौदह। इन्होंने घरेलू कचरे को रिसाइकिल कर, करके अपने गृह शहर में प्रदूषण से निपटने के लिए एक नई तकनीक को खोज निकाला है और इन्होंने एक योजना शुरू किया है जिसका नाम है वन स्टेप ग्रीनर। इसी के लिए विहान तथा नव अग्रवाल को kids rights international children's peace prize 2021 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, वीमेन पुरस्कार दो हज़ार सॉरी बुकर पुरस्कार 2021 किसने जीत लिया है? तो बुकर पुरस्कार 2021 जीत लिया है डेमन गलगुट ने। दक्षिण अफ्रीका के नाटककार तथा उपन्यास हैं डेमन गलगुट, जिनको इनकी पुस्तक the promise के लिए 2021 का बुकर पुरस्कार दिया गया है। लेकिन यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पर बात की जा रही है बुकर पुरस्कार की। लेकिन यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार किसे दिया गया है, तो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दिया गया है डेविड डायोप को, जो कि फ्रांसी फ्रांस देश के हैं। इनके उपन्यास at night all blood is black के लिए। तो ये दोनों क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है।
बुकर पुरस्कार दिया गया है डेमन गलगुट को इनकी पुस्तक the promise के लिए, जबकि अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दिया गया है डेविड डायोप को इनके उपन्यास at night all blood is black के लिए। अगला क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो कि भारत सरकार के द्वारा फिल्म के क्षेत्र में किसी भी इंडिविजुअल को दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है, ये दिया गया इस साल रज सॉरी यहाँ पर गलत हो गया है नाम, रजनीकांत को। रजनीकांत जो कि साउथ फिल्मों के एक महान एक्टर हैं। अगला क्वेश्चन है, यूरोपीय संसद ने यूरोपीय संघ के शीर्ष मानवाधिकार पुरस्कार जिसे हम सखारोव पुरस्कार के नाम से जानते हैं, सखारोव पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये पुरस्कार दिया गया है अलेक्सी नव नवलेनी को। जो यूरोपीय संघ है, यूरोपीय यूनियन है, इसके द्वारा शीर्ष मानवाधिकार जो पुरस्कार है, सबसे बड़ा पुरस्कार ये है सखारोव पुरस्कार। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सखारोव पुरस्कार किस संस्था के द्वारा दिया जाता है, तो उत्तर होगा यूरोपियन यूनियन के द्वारा। इस साल का जो पुरस्कार ये दिया गया है अलेक्सी नवेनली को। आप इन सभी को ज़्यादातर लोग जानते होंगे क्योंकि ये रूस के एक विपक्षी नेता हैं जिनको भ्रष्टाचार के आरोप में जो रूस के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, इन्होंने जेल में डाल दिया है। जबकि ये जो अलेक्सी हैं ये कहते हैं कि जो वर्तमान के रूस के राष्ट्रपति हैं ये भ्रष्टाचार हैं और लोगों के खिलाफ अत्याचार कर रहे हैं। तो विपक्षी नेता जो आवाज़ उठा रहे हैं एलेक्सी, इनको व्लादिमीर पुतिन ने जेल में डाल दिया है, जिसके लिए यूरोपियन यूनियन ने यूरोपियन संघ का सबसे जो बड़ा पुरस्कार है सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2021 के लिए ग्लोबल बिजनेस सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप के लिए प्रतिष्ठित सी प्रहलाद पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जो सी के प्रहलाद पुरस्कार है ये दिया गया सत्या नडेला को। सत्या नडेला जो कि वर्तमान में माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के सीईओ हैं। अगला क्वेश्चन है, लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 दिया गया है डॉक्टर रणदीप गुलेरिया को। डॉक्टर रणदीप गुलेरिया जो कि एम्स के वर्तमान में डायरेक्टर हैं। एम्स जिसका फुल फॉर्म है All India Institute of Medical Science, जो कि भारत में चिकित्सा के क्षेत्र में सबसे प्रतिष्ठित संस्थान माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, सत्यजीत रे पुरस्कार 2021 के लिए किसे चुना गया? तो यह पुरस्कार जो कि फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है, यह दिया जाएगा तेलुगु फिल्म निर्माता बी गोपाल को। अगला क्वेश्चन है, एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया द्वारा प्रतिष्ठित आर्यभट्ट पुरस्कार 2021 के लिए किसे सम्मानित किया गया है? तो जो आर्यभट्ट पुरस्कार 2021 है ये दिया गया है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी को। डॉक्टर जी सतीश रेड्डी जो कि वर्तमान में डीआरडीओ के चेयरमैन हैं, अध्यक्ष हैं।
अगला क्वेश्चन है, कन्नड़ अभिनेता पुनीत राजकुमार, जिनका हाल ही में कुछ दिन पहले निधन हो गया था हार्ट अटैक की वजह से, तो पुनीत राजकुमार को मरणोपरांत बसव श्री पुरस्कार से दिया गया है, जो कि कर्नाटक क्षेत्र में, सॉरी कर्नाटक राज्य में किसी भी सामाजिक कार्यकर्ता के लिए दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है। तो आपको याद रखना है, पुनीत राजकुमार जो कि दक्षिण भाषाई फिल्मों के अभिनेता थे, कन्नड़ अभिनेता थे, इनको बसव श्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 2021 में वीर चक्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया है ग्रुप कैप्टन वर्धमान अभिनंदन को, जबकि कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया है सैपर प्रकाश जाधव को। ये बहुत ही महत्वपूर्ण दो पुरस्कार हैं, आपको याद रखना है। वीर चक्र दिया गया है अभिनंदन वर्धमान को, कीर्ति चक्र दिया गया है प्रकाश जाधव को। अगला क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो यह पुरस्कार दिया गया है आशा भोसले को। जो महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार ये महाराष्ट्र सरकार के द्वारा संगीत के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक लॉरेल पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? तो यह पुरस्कार दिया गया मोहम्मद यूनिस को। जो मोहम्मद यूनिस हैं ये बांग्लादेश के एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं। ओलंपिक लॉरेल पुरस्कार जो कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के द्वारा दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, एशिया पैसिफिक उत्पादकता चैंपियनशिप पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? तो यह दिया गया है आर एस सोनी को। आर एस सोनी जो कि वर्तमान में अमूल कंपनी के सीईओ हैं। अमूल कंपनी जो कि भारत की सबसे बड़ी दूध डेयरी कंपनी है, जिसका मुख्यालय गुजरात के आनंद शहर में। अगला क्वेश्चन है, international business book of the year award से किसे सम्मानित किया गया? तो यह पुरस्कार दो लोगों को दिया गया, भारत के नितिन राकेश तथा जेरी विंड को। ये पुरस्कार इनकी film transformation in the times of crisis पुस्तक के लिए दिया गया है। और ये हाल ही में क्वेश्चन किसी एग्जाम में पूछा गया था कि transformation in the times of crisis जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं राकेश, नितिन राकेश तथा जेरी विंड, जिनको international business book of the year award से सम्मानित किया गया। अगला question, Align Patch global vision पुरस्कार 2021 के दिया दिया गया है। तो यह पुरस्कार पहली बार 2021 में शुरू किया गया है। यह दिया गया है भारत की गीता मित्तल को। गीता मित्तल जो कि जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को या गुइलेर्मो कानो विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो ये पुरस्कार दिया गया है मारिया रेसा को। जो विश्व खेल पत्रकार दिवस है यह हर साल 2 जुलाई को मनाया जाता है, जबकि विश्व पत्रकारिता स्वतंत्रता सूचकांक 3 मई को मनाया जाता है। और वर्तमान में जो 2021 की रैंकिंग है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, इसमें भारत की रैंक है 142। और 3 मई को ही हर साल गुइलेर्मो कानो विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार दिया जाता है, जो कि इस साल दिया गया है मारिया रेसा को। मारिया रेसा वही महिला हैं जिनको इस साल का नोबेल शांति पुरस्कार 2021 भी दिया गया है। जो मारिया रेसा हैं यह फिलीपींस देश की एक पत्रकार हैं।
अगला क्वेश्चन है, Skoch chief minister of the year पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर है आंध्र प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री Y S Mohan, Y S Jagan Mohan Reddy को। आप ये जो फोटो में देख पा रहे हैं ये हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी, जो कि वर्तमान में आंध्र प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री हैं। यहाँ पर बात की जा रही है Skoch chief minister of the year पुरस्कार की, लेकिन यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि स्कॉच चैलेंजर अवार्ड 2021 किसे दिया गया है, तो ये दिया गया है अर्जुन मुंडा को। अर्जुन मुंडा जो कि वर्तमान में केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्रालय के मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, फ्रांस के प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से किसे सम्मानित किया गया है? ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट पुरस्कार, जिस प्रकार से भारत में पद्मश्री पद्म पुरस्कार होते हैं, उसी प्रकार से फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान है जो कि दिया गया है भारत की महिला रोहिणी गोडबोले को। रोहिणी गोडबोले जो कि एक फिजिक्स की बहुत ही प्रतिष्ठित लेखिका हैं। अब आपको कुछ पुरस्कार याद रखने हैं जो कि किसी भी देश के द्वारा भारतीय व्यक्तियों को दिए गए हैं। जैसे भूटान अपने सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जिसका नाम है नगदक पेलगी खोरलो, यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देगा। मंगोलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो कि जिसका नाम है the order of polar star, यह दिया गया आर के सबरवाल को। भारत का दूसरा सर्वोच्च सम्मान जिसका नाम है पद्म विभूषण, यह दिया गया जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को। जापान देश का जो सर्वोच्च सम्मान है जिसका नाम है order of the rising sun, ये दिया गया श्यामला गणेश को। स्पेन देश का जो सर्वोच्च पुरस्कार है जिसका नाम है प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस अवार्ड, ये दिया गया है अमर्त्य सेन को, जो कि भारत के एक महान अर्थशास्त्री हैं। एशिया पैसिफिक उत्पादकता चैंपियन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है अमूल कंपनी के सीईओ आर एस सोनी को। पत्रकार पी साईनाथ जो कि भारत के एक बहुत ही प्रतिष्ठित पत्रकार हैं, इनको फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। अब यहाँ से जो मैं बताने जा रहा हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना। ये जो पुरस्कार हैं भारत सरकार के द्वारा दिए जाते हैं। 2019 के लिए गांधी शांति पुरस्कार दिया गया है ओमान देश के स्वर्गीय सुल्तान कबूस बिन सैद अल सैद को, जबकि 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार दिया गया है बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को, जो कि बांग्लादेश के संस्थापक हैं, फादर ऑफ बांग्लादेश बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को। तो ये दोनों पुरस्कार आपको याद रखने हैं। विटली अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया गया? विटली अवार्ड जो कि इन्वायरमेंट के क्षेत्र में दिया जाता है। विटली अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं नागालैंड के नुकलू फोम।
अगला क्वेश्चन है, तीसवां जीडी बिरला पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो जीडी बिरला पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है सुमन चक्रवर्ती को। अब आपको यहाँ से तीन चार क्वेश्चन याद रखने हैं। जो के के बिरला फाउंडेशन है, इसके द्वारा छह पुरस्कार दिए जाते हैं। कौन कौन से? सरस्वती सम्मान, व्यास सम्मान, बिहारी पुरस्कार, शंकर पुरस्कार, वाचस्पति पुरस्कार, घनश्याम दास बिरला पुरस्कार। ये सभी जो पुरस्कार हैं साहित्य के क्षेत्र में के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिए जाते हैं, जो कि इस साल का जीडी बिरला पुरस्कार दिया गया है सुमन चक्रवर्ती को। इसी प्रकार से सरस्वती सम्मान 2021 दिया गया है शरण कुमार लिम्बाले को इनके पुस्तक सनातन के लिए। व्यास सम्मान दिया गया है शरद पगारे को इनके उपन्यास पाटिल पुत्र की सामग्री के लिए। बिहारी पुरस्कार दिया गया है मोहन कृष्ण बोहरा को इनकी पुस्तक तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए। तो ये सभी पुरस्कार आपको याद रखना है जो कि के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिए जाते हैं। तो इस प्रकार से मैंने पिछले एक साल के जितने भी किसी भी क्षेत्र में दिए जाने वाले सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार थे उनको मैंने कवर कर लिया है। अब आपके लिए क्वेश्चन क्वेश्चन क्या है कि मिस यूनिवर्स 2021 का ताज किसे पहनाया गया? इसका राइट आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना होगा। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। यदि आप सभी को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने सभी दोस्तों के साथ जो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ आप सभी से रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल exam forum पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल वाले नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि इसी प्रकार से आने वाली सभी वीडियोज़ की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। So finally thanks for watching exam forum.